Welcome back traders with another learning video. तो ट्रेडर्स I hope आप सब अच्छे होंगे और अब आप forex में भी ट्रेडिंग कर रहे होंगे, because मेरे को बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे कि सर हमने forex में ट्रेडिंग करना तो स्टार्ट कर दिया है, बट हम जैसे ही वहाँ पर ट्रेड पंच करते हैं ना तो इमीडिएट हमको वह लॉस दिखाई देता है। ठीक, हम लगाते तो यहाँ पर ट्रेड है पर लग ऊपर जाता है, लगाते तो नीचे है उससे भी नीचे जाके ट्रेड पंच हो जाता है। क्या ब्रोकर हमारे साथ कुछ गलत कर रहा है जिसके करके हमको लॉस देखना पड़ता है? ठीक है, ये सारे आपके बहुत सारे क्वेश्चन है, इसी रिलेटेड मैं आपको इस वीडियो में बहुत ही सिंपल वे में बताने वाला हूँ कि ये आपको लॉस क्यों दिखता है और इसको कम कैसे कर सकते हैं। इसको पूरा ख़त्म नहीं किया जा सकता बट इसको कम ज़रूर किया जा सकता है। ठीक है, मैं आपको ये पूरा डिटेल में समझाने वाला हूँ इसी वीडियो में। यहाँ पर मैंने अपना Exness का टर्मिनल ओपन कर लिया है। ठीक है ट्रेडर्स, forex में ट्रेड करने के लिए ट्रेडर्स अभी के टाइम में Exness सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है। ठीक है, forex में ट्रेड करने के लिए ये कोई भी स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ना मैं किसी चीज़ को प्रमोशन कर रहा हूँ यहाँ पर। ये सिर्फ एक एजुकेशन पर्पज़ के लिए बताया जा रहा है कि अगर आप forex में ट्रेड करना चाहते हो अच्छे तरीके से, Exness सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है। ठीक है, यहाँ पे आपको ईजी डिपॉजिट, ईजी विड्रॉल मिलता है। ठीक है, और इसका जो ट्रेडिंग का इंटरफेस है ना, इसका जो टर्मिनल है वो भी बहुत ही सिंपल है। ठीक है, आप बहुत ईजी तरीके से यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो। अगर आपके पास इसमें एक भी अकाउंट नहीं है तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट में इसका लिंक दिया है, वहाँ से जाओ आप अपना इसमें अकाउंट ओपन करवाओ। जब आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा ट्रेडर्स, आप क्या करो, अपना ट्रेडर्स आईडी, जो भी आपका ट्रेडर आईडी होगा, मोबाइल नंबर, ईमेल, ठीक है, जिससे आपने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया, उसका डिटेल आप मेरे को व्हाट्सअप कर दीजिएगा और अपना नेम भी मेंशन कर दीजिएगा। ठीक है, मैं आपको इमीडिएट ब्रॉडकास्ट चैनल में ऐड कर दूंगा। वहाँ पर आपको मेरे जितने भी ट्रेड्स होंगे ना, आप वहाँ पे कॉपी कर सकते हो, अपने trading view में पेस्ट कर सकते हो। उससे आपको क्या होगा, आपको तो एक लर्निंग मिलेगी कि मैंने लेवल्स को कैसे निकाले, दूसरा आप उसको देख के वहाँ पर ट्रेड भी पंच कर सकते हो। ठीक है, आपके लिए किया है ताकि आपकी ट्रेडिंग जर्नी थोड़ी सी ईजी हो जाए। ठीक है, आप जल्दी से ट्रेड सीख सको। ठीक, अब बढ़ते हैं हमारे मेन पॉइंट पे जो हमें लॉस दिखाई देता है। ठीक है ट्रेडर्स, यहाँ पर देखो जब आपका अकाउंट यहाँ वेरीफाई हो जाएगा ना ट्रेडर्स, तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है ओपन न्यू अकाउंट करके। ठीक है ट्रेडर्स, बस आपको इस पर क्लिक करना होता है और आपको यहाँ पर देखो मल्टीपल अकाउंट देखने के लिए मिल जाते हैं। ठीक है, यहाँ पर जो आपको रिकमेंडेड किया जाता है ना, वह किया जाता है स्टैंडर्ड, जो कि बिल्कुल सही है। अगर आप बिगनर हो, न्यू हो ना, आपके लिए सबसे अच्छा स्टैंडर्ड ही होता है। यहाँ पे देखो मिनिमम डिपॉजिट है ना, वह $1 से स्टार्ट है। ठीक है, आप यहाँ कुछ भी डिपॉजिट कर सकते हो, जो भी आपके पास अमाउंट है ना यहाँ पर कर सकते हो। यहाँ पर देखो स्प्रेड लगता है 0.20 का, यही वो वाला है जिसके करके आपको वहाँ पर लॉस देखने के लिए मिलता है, ठीक है ट्रेडर्स। मैं आपको डिटेल में समझाता हूँ इसके बारे में, don't worry. यहाँ पर देखो कमीशन नहीं लगता है, ठीक है, नो कमीशन है। उसके बाद हमारे पास आता है प्रो अकाउंट। प्रो अकाउंट में क्या है, यहाँ पर जो आपको मिनिमम डिपॉजिट करना पड़ेगा ना वह $500 करना पड़ेगा। और यहाँ पर जो हमारा स्प्रेड लगता है ना 0.10 का स्प्रेड लगता है, ठीक है, उसका आधा स्प्रेड है यहाँ पर। और यहाँ पर जो कमीशन है वह कमीशन यहाँ पे लगता ही नहीं है, ठीक है। Then अगला जो हमारे पास आता है वो आता है रॉ स्प्रेड, ठीक। यहाँ पर भी मिनिमम डिपॉजिट है $500 का और यहाँ पर स्प्रेड देखो बिल्कुल भी नहीं है, बट यहाँ पर आप कमीशन देखोगे ना, यहाँ पर $3.5 का आपको यहाँ पे कमीशन देना ही पड़ेगा, ठीक। ये रॉ स्प्रेड किस लिए दिया गया है इसमें मेरे को खुद नहीं पता है, अगर आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा ताकि मेरे को भी पता लग सके कि ये रॉ स्प्रेड किस लिए दिया गया है, ठीक है। Then उसके बाद हमारे पास अगला आता है जीरो, ठीक। इसमें मेरा अकाउंट है जीरो वाले में ही, ठीक। इसमें क्या है, आपको मिनिमम डिपॉजिट $500 करना पड़ेगा और जो स्प्रेड है वह जीरो है और जिसमें कमीशन है ना 0.20 जो कि इनफ है, सही होता है, ठीक है। ये होता है एक स्कैल्पर के लिए। अगर आप अच्छा, आपके पास एक ट्रेडिंग सेटअप है, आपके पास एक स्ट्रेटजी है, अच्छा खासा फंड है, तो जीरो प्रो सबसे बढ़िया होता है। स्कैल्पिंग के लिए जीरो सबसे बेस्ट होता है, ठीक है ट्रेडर्स। आपको अकाउंट्स के बारे में पता लग गया होगा। अब मैं आपको स्प्रेड के बारे में बताता हूँ जिसके करके आपको लॉस देखना पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पे टर्मिनल पे ही चलते हैं। यहाँ पर मैं आपको इंडियन मार्केट से रिलेट करके थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूँ कि स्प्रेड क्या होता है, ठीक है, ताकि आप इजी वे से यहाँ पे इसको समझ सको, ठीक है। स्प्रेड को जैसे हम इंडियन मार्केट में ऑप्शन में ट्रेडिंग करते हैं ना, तो हमें क्या लगता है वहाँ पे ब्रोकरेज लगता है, ठीक है। 20 रुपये बाइंग के लगते हैं और 20 रुपये सेलिंग के लगते हैं, ठीक है। जो कई कई डीमेट अकाउंट में 10 रुपये भी लगते हैं, 30 रुपये भी लगते हैं, 25 रुपये भी लगते हैं, ठीक है। ये डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। यहाँ पर मैं 20 रुपये मान के चलता हूँ कि 20 रुपये हमारे बाइंग के होते हैं और 20 रुपये हमारे सेलिंग के होते हैं, ठीक है। और जो हमारे पास कुछ होते हैं अदर चार्जेस भी लगते हैं, यहाँ पर मैं 11 रुपये मान के चल रहा हूँ, ठीक है। ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे अदर चार्जेस भी हमारे पास लगते हैं। जो इसका टोटल आता है ना हमारे पास, वो है आता है 51 का, ठीक है। 51 रुपीज़ का हम क्या आता है, देखो मान लो आपने जो है ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हो, मान लो आपने वहाँ पर 2000 रुपये का प्रॉफिट किया है, ठीक है। 2000 रुपये का आपने प्रॉफिट किया, क्या आपको वो प्रॉपर 2000 रुपये मिलता है क्या? नहीं मिलता है ना, पूरे 2000 रुपये नहीं मिलता है। क्या आपको इंस्टेंट मिलता है क्या? नहीं मिलता है ना। अगले दिन आपको मिलता है सेटलमेंट करके, ठीक है। अगले दिन आपको कितना मिलेगा? 2000 मिलेगा? नहीं, 2000 नहीं मिलेगा, 1949 रुपये आपको मिलेगा, है ना। 1949 रुपये आपको देखने के लिए मिलेगा। पूरा तो आपको नहीं मिलने वाला क्योंकि ब्रोकरेज कटा है। ऐसे ही forex मार्केट में भी होता है। मान लो आपके पास $20 है, ठीक है, आपके पास $20 है, जैसे ही आप ट्रेड पंच करोगे ना, इमीडिएट आपके अकाउंट से 0.20 काट लिया जाएगा, ठीक है। ये इमीडिएट आपके अकाउंट से काट लिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपका कुछ भी हो, प्रॉफिट हो या लॉस हो, ये आपका, इसमें से कोई भी चार्जेस नहीं कटेंगे, ठीक है।
I hope आपको समझ में आ रहा होगा। एक बार फिर से समझा देता हूँ। मान लो आपके पास यहाँ पर $20 है, ठीक, $20 से आप यहाँ पर ट्रेड कर रहे हो। जैसे ही आप ट्रेड पंच करोगे ना, 0.20 यहाँ पर आपका जो है स्प्रेड काट लिया जाएगा, इमीडिएट आपके अकाउंट से ये डिटेक्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। ये सेटलमेंट नहीं होता, ये इमीडिएट यहाँ पे से आपके अकाउंट से डिटेक्ट कर लिया जाता है, ठीक। उसके बाद आपको यहाँ पर जो भी प्रॉफिट या लॉस होगा ना, वह पूरा आपका है, ठीक है। इसके बाद आपको कोई भी चार्जेस नहीं देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। आपको मैं अब चार्ट में दिखा देता हूँ कि ये स्प्रेड किस प्रकार से लगते हैं, ठीक है ट्रेडर्स। एक होता है आस्क प्राइस, एक होता है बिड प्राइस। कहीं ना कहीं आपने ये नाम जरूर सुना होगा, आस्क प्राइस और बिड प्राइस, ठीक। अगर आपने नहीं सुना है, नहीं देखा है, तो आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन करना, उसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा ask price, bid price. Option chain में आप क्लिक करोगे ना, वहाँ पे आपको ये देखने के लिए मिल जाएगा जब आप चार्ट ओपन करोगे, ठीक है। इन दोनों के बीच में जिस भी पॉइंट्स का डिफरेंस आता है, कुछ भी पॉइंट्स हो सकता है, उसी को हम लोग स्प्रेड बोलते हो या आप चार्जेस कह सकते हो। क्योंकि अभी आप इससे फैमिलियर नहीं हुए हो, इसलिए आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हो, ठीक है। यहाँ पर जो भी इस पॉइंट्स में डिफरेंट आते हैं ना आस्क एंड बिड प्राइस में, उसी को हम लोग स्प्रेड बोलते हैं, ठीक है, जो कि इमीडिएट हमारे अकाउंट से डिडक्ट कर लिया जाता है, ठीक है। मैं आपको अभी इसमें दिखा देता हूँ कैंडल्स में। यहाँ पर देखो एक ब्लू कलर है, ये हमारा होता है आस्क प्राइस। यहाँ पर देखो नीचे है बिड प्राइस, ठीक है, जो हमारा रेड वाला, आपको ये दो दिख रहा है। इन दोनों के बीच में जो भी डिफरेंसेस आ रहे हैं ना, यही हमारा स्प्रेड है, ठीक है। यहाँ स्प्रेड हमें क्या लगेगा 0.20, पर एक्चुअली में ये कभी भी सेम नहीं होता है, ठीक है। जो हमारा स्प्रेड है वह कभी भी सेम नहीं होता है, ठीक है। ये कोई भी नहीं बताता है, ठीक है, क्योंकि कब किसी को पता ही नहीं है इतना, तो कोई बताएगा क्या, ठीक है। मैं आपको यहाँ प्रॉपर बता रहा हूँ, ठीक। यहाँ पर देखो आपको ब्लू एक रेड दिख रहा होगा, इनके बीच में जो डिफरेंसेस आते हैं ये हमारा स्प्रेड होता है, ठीक है। बट ये सेम नहीं होते हैं। जब वॉलेटिलिटी ज़्यादा होता है ना मार्केट में, ठीक है ट्रेडर्स, उस समय जो हमारा ये स्प्रेड होता है ना बहुत कम होता है, ठीक है, बहुत कम होगा, बहुत ही ज़्यादा कम होता है, ठीक है। जब मार्केट में वॉलेटिलिटी ज़्यादा नहीं है तो स्प्रेड ज़्यादा देखने के लिए मिलता है, ठीक है। ये डिपेंड करता है मोमेंटम पे, ठीक है, और किस टाइम आप ट्रेड कर रहे हो। अगर आप एशियन टाइम पे ट्रेड करोगे ना तो आपको स्प्रेड बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा, ठीक। लंदन सेशन में ट्रेड करोगे तो आपको स्प्रेड बहुत कम नज़र आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस स्प्रेड को मैंने आपको बहुत ईजी वे में बताया है कि स्प्रेड क्या होता है। प्लीज़ अभी तक मैंने आपको सब्सक्राइब लाइक के लिए नहीं बोला है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और लाइक भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.